हाय गाइस, स्वागत है एक और नया वीडियो में। आज के इस वाले वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं यूके में Healthcare Management की जो प्रोफेशनल्स है उनकी क्या opportunities है, क्या सैलरी है, क्या क्या कुछ करना पड़ता है यहाँ पे अगर मूव करना है as a health care professional जो मैनेजमेंट में है, हेल्थ केयर में, क्लिनिकल में नहीं, नॉन क्लिनिकल की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो मेरे एक इनबॉक्स में सबसे ज़्यादा मैसेज इस चीज़ की कि भाई हॉस्पिटल मैनेजमेंट का कुछ है तो बताओ, हॉस्पिटल मैनेजमेंट का कुछ है तो बताओ, उसके ऊपर वीडियो बनाओ। मैं इतने दिन से रिसर्च कर रहा था, मेरे को भी इतना ज़्यादा जानकारी नहीं था, मैंने रिसर्च किया, उसके बाद बहुत सारे लोगों को पूछा। तो एक चीज़ यहाँ पे सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है कि हॉस्पिटल मैनेजमेंट की जो प्रोफेशनल्स है उनके लिए वो लोग बाहर से बहुत कम बुलाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे कि मान लीजिए हॉस्पिटल में रिसेप्शनिस्ट, ये से जैसे पेशेंट कोऑर्डिनेटर, ये सब जो लेवल की जॉब से ये लोग बाहर से नहीं बुलाते। इन I mean कि वो इंटरनेशनल रिक्रूटमेंट नहीं करते इसके लिए। जैसे टॉप लेवल पे है, जैसे आपने हेल्थ केयर में एमबीए कर रखा है और फाइनेंस, हेल्थ केयर फाइनेंस में एमबीए कर रखा है, ऐसे जॉब्स है जो टॉप लेवल में, उसमें वो लोग बाहर से ऑब्वियसली बुलाते हैं। लेकिन जो स्टार्टिंग जॉब्स है Healthcare Management की, जो बेस लेवल की स्टार्टिंग जॉब है, वो उन लोगों के लिए ये लोग बाहर से रिक्रूटमेंट करते नहीं है, क्योंकि ये जो प्रोफेशन है ये यूके में शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में नहीं आता है। इनका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जितने भी health, health care relate, health care professional, health care management related jobs निकलती है, उनके पास इतना मैन पावर है। जैसे रेडियोग्राफर, नर्स और डॉक्टर, ये एक शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में आता है क्योंकि इनके पास इतना मैन पावर नहीं है जितना इनकी पास होना चाहिए। तो Healthcare Management में मैनेजमेंट प्रोफेशनल के लिए है क्योंकि उसमें शॉर्टेज नहीं है। तो ये एक डिसएडवांटेज है। अगर आप ट्राई कर रहे हो, अगर आपके दिमाग में है कि यूके मूव करना है as a health care management professional, तो आपके लिए एक चैलेंज आ सकता है। दूसरी चीज़ है कि ऐसा नहीं कि रिक्रूट नहीं करते, रिक्रूटमेंट बहुत होता है, लेकिन आपको आपकी प्रोफाइल सेट करनी पड़ेगी। जैसे आपके पास बैचलर है, उसके बाद आपने एमबीए करा हुआ है हेल्थ केयर में, और आप सीधा इसी, इसी किसी भी हॉस्पिटल में बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर और हेल्थ केयर में जैसे पेशेंट, पेशेंट डेवलपमेंट ऑफिसर, बहुत सारे पोस्ट निकलती रहती है, और फाइनेंस डायरेक्टर, ऐसे बड़े बड़े पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, वो लोग रिक्रूट करते हैं। लेकिन जो बेस लेवल के लिए मैंने बताया उसमें बहुत मुश्किल हो सकता है। बाकी मैं और रिसर्च करूँगा, इसका पार्ट टू में लेके आऊँगा। मैं एक दो हॉस्पिटल मैनेजमेंट प्रोफेशनल जो है मैं जिनको जानता हूँ यहाँ पे काम कर रहे हैं, उनसे बात करने की कोशिश करूँगा और आप लोगों के लिए एक पार्ट टू लेके आऊँगा इस वीडियो की। बाकी इस वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ, तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ।